Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं pacer education YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे 20 अगस्त से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारी इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप दो हज़ार बीस की मेजबानी किस देश के पास है? तो करेक्ट आंसर था आपका यहाँ पर इंडिया। देखिए दो हज़ार बीस में जो है ये आयोजित होने वाला था, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है इसको यहाँ पर रीशेड्यूल्ड किया गया है दो हज़ार इक्कीस के लिए। ठीक है, तो अब आपको ध्यान रखना है ये दो हज़ार इक्कीस में होगा और इसकी मेज़बानी भारत करेगा। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं आज की करंट अफेयर की। पहला क्वेश्चन है कि प्रत्येक वर्ष ब्लैंक स्पेस को दुनिया भर में विश्व मानवतावादी दिवस यानी कि विश्व मानवता दिवस या वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे के रूप में मनाया जाता है। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर उन्नीस अगस्त। हर साल उन्नीस अगस्त को विश्व मानवता दिवस या फिर आप कह सकते हो इंग्लिश में वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे के रूप में मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है, कब शुरुआत हुई थी वो भी आपको बता देते हैं। देखिए, इसकी जो मनाने की शुरुआत की गई थी वो की गई थी संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा। इसके लिए जो प्रस्तावित प्रस्ताव पारित किया गया था मनाने का वो दो हज़ार आठ में पारित किया गया था और जो मनाने की शुरुआत हुई थी वो हुई थी दो हज़ार नौ में। पहली बार इसको उन्नीस अगस्त को दो हज़ार नौ में मनाया गया था विश्व मानवता दिवस को। क्यों मनाया जाता है, क्यों इसकी शुरुआत की गई थी, तो आपको बता दें कि जो इराक में इसके जो महासचिव है इनकी जो इनका नाम है सर्जियो विएरा डी मेलो, इनकी बम मृत्यु बम विस्फोट में मृत्यु हुई थी। इसी के साथ इनके जो इक्कीस सहकर्मियों की भी मृत्यु हो गई थी। और इसी चीज़ को यहाँ पर रिमाइंड कराने के लिए, इसी को यादगार बनाने के लिए ये हर साल उन्नीस अगस्त को विश्व मानवता दिवस मनाया जाता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में विश्व के सबसे प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय गायक जिनका निधन हो गया है, इनका नाम क्या है? तो पंडित जसराज इनका नाम है, जिनको आप यहाँ पे देख रहे हैं। पंडित जसराज विश्व के फेमस शास्त्रीय गायक जो भारत के हैं, जिनका हाल ही में जो है निधन हो गया है। यहाँ पर आपको बता दें कि इनका जो है कई सारे इनको अवार्ड्स मिल चुके हैं और ये एक भारत के, भारत सहित विश्व के फेमस शास्त्रीय गायक है। ठीक है, इनके मतलब कि एक और चीज़ आप ध्यान रखिएगा, एक ग्रह है जिसका नाम है हीन ग्रह, जिसका माइनर प्लेनेट दो हज़ार छह में खोजा गया था वी पी बत्तीस को। इनका इस ग्रह का नामकरण भी इन्हीं के नाम पर किया गया है, ये भी आप ध्यान रख लीजिएगा। ठीक है, इतना आप और एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रख लीजिएगा, मैंने देखिए एक हीन ग्रह वर्ड यूज यहाँ पे यूज किया है, यानी कि मैंने क्या बताया कि एक हीन ग्रह का नाम जो है जो दो हज़ार छह में खोजा गया था वो भी इन्हीं के नाम पर रखा गया था। ठीक है, तो ये हीन ग्रह क्या होता है, ये एक अलग पॉइंट है इस क्वेश्चन से, लेकिन थोड़ा सा बता देते हैं आपको, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, साइंस के लिए। तो देखिए हीन ग्रह होते क्या हैं। हीन ग्रह जो है ऐसी खगोलीय वस्तुओं को कहा जाता है जो सौर मंडल में सूरज की परिक्रमा तो करता है, लेकिन ना तो वह इतना बड़ा होता है कि उन्हें बोना ग्रह या फिर जो है ग्रह कहा जा सके, या फिर ना ही वो इतने छोटे होते हैं कि उनके धूमकेतु की श्रेणी में रखा जा सके, ठीक है। तो ये इनके बीच का जो होता है उसी को हीन ग्रह नाम दिया गया है, ठीक है। तो वही हीन ग्रह होते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है अपना, निम्न में से किसने Delhi Meerut regional rapid transit system के निर्माण के लिए समर्थन करने के लिए एक बिलियन अमेरिकी डॉलर को मंजूरी दी है? तो यहाँ पर जो Delhi Meerut regional rapid transit system है इसका निर्माण में समर्थन करने के लिए एशियाई विकास बैंक ने हाल ही में एक बिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। हमने यहाँ पे एडीबी यानी कि एशियाई विकास बैंक की बात की है। थोड़ा सा इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? मांडलयुआंग फिलीपींस जो है वहीं पर इसका हेडक्वार्टर है। और इसकी जो प्रेसिडेंट है वर्तमान में वो है मास्तासु आस्कावा जो है इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट है, ये भी आपको ध्यान रखना। फाउंडेड डेट है 1966 में इसका गठन किया गया था। और इसके जो वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या है वो कितनी है? 68 कंट्रीज जो है इसके मेंबर है वर्तमान में, ठीक है। एडीबी का कार्य क्या होता है? तो इसका मेन मकसद है अपने सदस्य देशों को आर्थिक सहायता उपलब्ध करवाना ही इस संगठन का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है अपना, देखिएगा, किस देश की विश्व कप विजेता ऑलराउंडर लॉरा मार्श ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर इंग्लैंड। इंग्लैंड की जो फेमस महिला क्रिकेटर हैं, जो ऑलराउंडर, जिन्होंने हाल ही अपने क्रिकेट के सभी जो फॉर्मेट है, प्रारूप है, उन्होंने संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। इनके करियर की बात करते हैं तो इंग्लैंड के लिए इन्होंने टोटल 9 टेस्ट, 103 वनडे और 67 टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं, जिनमें इन्होंने टोटल जो है 217 विकेट हासिल किए थे, ठीक है। तो ये है लॉरा मार्श, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि पिक्सल का आविष्कार करने वाले और दुनिया की पहली डिजिटल तस्वीर को स्कैन करने वाले कंप्यूटर वैज्ञानिक का हाल ही में निधन हो गया है, जिनका नाम पूछा गया है यहाँ पर। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर रसेल क्रिस, ठीक है। रसेल क्रिस जिनका हाल ही में निधन हो गया है, जिनको आप यहाँ इस पिक्चर में देख रहे हैं, ये पिक्सल का आविष्कार करने वाले और दुनिया की पहली डिजिटल तस्वीर को स्कैन करने वाले कंप्यूटर वैज्ञानिक थे, ये आपको ध्यान रखना है। पिक्सल जो वर्ड है उसका नाम आपने सुना होगा, पिक्सल वर्ड अच्छे से, जो पिक्सल्स होते हैं पिक्चर में कितने पिक्सल की पिक्चर, या फिर जो, जो स्क्रीन में जो मतलब कि जो दिखता है डॉट, जो स्क्रीन हमारी जो होती है, ठीक है, वो पिक्सल से बनकर मतलब जो स्क्रीन दिखती है हमें, ठीक है, वो पिक्सल से बनकर डॉट डॉट जो होते हैं पिक्सल्स, उनसे बनकर बनी होती है, ठीक है, उनसे मिलकर बनी होती है। तो उसी चीज़ का आविष्कार जो है इन्होंने किया है, ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये फोटो में जो ये देख रहे हो, ये इन्होंने क्या किया था कि जो मतलब कि ये जो किया था एक्सपेरिमेंट, वो अपने बेटे की दो बाई दो इंच की जो छोटी ब्लैक एंड वाइट इमेज थी वो इन्होंने स्कैन की थी और यही पहली डिजिटल तस्वीर थी, ठीक है, जो यहाँ पर स्कैन की गई थी। इसके अलावा देखिए एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये इन्होंने दुनिया का पहला प्रोग्रामेबल कंप्यूटर SEAC यानी कि स्टैंडर्ड एस्टन ऑटोमेटिक कंप्यूटर विकसित किया था। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है, दुनिया का पहला प्रोग्रामेबल कंप्यूटर SEAC, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय खेल पुरस्कार चयन समिति ने भारत के सर्वोच्च खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 के लिए चार खिलाड़ियों के नामों की सिफारिश की है। निम्न में से कौन सा नाम इस लिस्ट में शामिल नहीं है? तो ये नाम पूछा गया कि कौन सा इन चार नाम में शामिल नहीं है, तो विराट कोहली का नाम जो है इसमें शामिल नहीं है। तो इसकी जगह फिर किसका नाम है? रोहित शर्मा का, जो भारतीय क्रिकेटर हैं रोहित शर्मा, ठीक है, उनका नाम इसमें शामिल है। उसके अलावा देखिए विनेश फोगाट जो पहलवान है, इनका नाम इसमें शामिल है। जो टेबल टेनिस खिलाड़ी है मनिका बत्रा, इनको इसमें शामिल किया गया है। और जो पैरा ओलंपियन एम थंगावेलु है, इनका नाम इसमें शामिल किया गया है। तो देखिए यहाँ पे हाल ही में जो है चार खिलाड़ियों के नामों की सिफारिश की गई है, किसके लिए? सर्वोच्च जो खेल सम्मान है, ठीक है, उसके लिए खेल जो राजीव गांधी खेल रत्न सम्मान है इसके लिए। और यहाँ पर देखिए इसमें एक क्रिकेटर हैं रोहित शर्मा। यहाँ पर एक जो अपडेट है वो ये होने वाली है कि अगर रोहित शर्मा को ये अवार्ड मिल जाता है तो ये अवार्ड पाने वाले ये देश के चौथे क्रिकेटर बन जाएंगे राजीव गांधी खेल रत्न सम्मान पाने वाले। यानी कि इससे पहले तीन क्रिकेटरों को ऑलरेडी ये राजीव गांधी खेल रत्न सम्मान दिया जा चुका है, जिसमें यहाँ पर पहला सचिन तेंदुलकर का नाम आता है 1997 1980 में जो है इसमें इनको ये अवार्ड दिया गया था। दूसरा अवार्ड यहाँ पर जो दिया गया है महेंद्र सिंह धोनी को 2007 में मिला था और तीसरा अवार्ड विराट कोहली को मिला था 2018 में। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा कि बीसीसीआई ने आईपीएल 2020 की टाइटल स्पॉन्सरशिप किसे सौंपी है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा ड्रीम इलेवन। ड्रीम इलेवन जो है, जो फैंटेसी एक ऑनलाइन, ठीक है, प्लेटफॉर्म है, जिसको हाल ही में जो 2020 के आईपीएल होने वाले हैं उनकी टाइटल स्पॉन्सरशिप सौंपी गई है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिए। बाकी ड्रीम इलेवन के बारे में आप अच्छे से जानते होंगे अगर आप थोड़ा सा क्रिकेट में इंटरेस्ट रखते हैं तो। तो देखिए यहाँ पर जो है इसके जो मतलब कि फाउंडेड डेट है वो नाइन दो हज़ार आठ है और इसके जो फाउंडर है हर्ष जैन और भावित सेठ जो है इसके फाउंडर है। हेडक्वार्टर इसका मुंबई के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा अपना, भारतीय रेलवे ने बेहतर सुरक्षा एवं निगरानी के लिए किस ड्रोन प्रणाली को खरीदा है?
तो यहाँ पर निंजा नाम की जो ड्रोन प्रणाली है उसको हाल ही रेलवे में, भारतीय रेलवे में इम्प्लीमेंट करने की घोषणा की गई है, जिसका उद्देश्य क्या है, भारतीय रेलवे में जो है बेहतर सुरक्षा और निगरानी जो है उपलब्ध करवाने के मकसद से ही ये ड्रोन प्रणाली खरीदी गई है निंजा। इसका नाम आपको ध्यान रखना है निंजा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा कि किस केंद्रीय मंत्रालय ने स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज आरंभ किया है। हाल ही में जो है यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड आईटी मंत्रालय, इसने एक स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज जो है ये आरंभ किया है, जिसके तहत जो है एक स्मार्ट डिवाइस के लिए हार्डवेयर का निर्माण करना ही इस अभियान का या फिर जो है इस स्कीम का, इस योजना का मुख्य उद्देश्य है, जिसमें जो स्टार्टअप्स हैं, जो लोग हैं, ठीक है, डेवलपर्स हैं, उनको इनवाइट किया जा रहा है। अगर आप भी इसमें जो है इंटरेस्ट रखते हैं इस तरीके का हार्डवेयर डिज़ाइन में, तो आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके आप जो है इससे जुड़ सकते हैं। तो इस तरीके का ये एक जो है स्वदेशी जो हमारा जो मतलब कि देश में जो स्वदेश आत्मनिर्भर भारत अभियान जो शुरू किया गया था, उसी के दौर उसी के तहत जो है ये स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज शुरू किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है अपना, निम्न में से कौन निर्वाचन आयुक्त के पद से त्याग पत्र देकर एशियाई विकास बैंक के उपाध्यक्ष के पद पर नियुक्त हुए हैं? तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर। देखिए हाल ही में जो अशोक लवासा है, ठीक है, जो निर्वाचन आयुक्त के पद पर थे अब तक, इन्होंने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। और ये इस्तीफा किस लिए दिया है तो आपको बता दें कि इनको रिसेंटली जो है यहाँ पर जो एशियाई विकास बैंक है एडीबी, ठीक है, उसी का उपाध्यक्ष चुना गया है और इसी वजह से जो है इन्होंने यहाँ पर चुनाव आयुक्त पद से इस्तीफा दे दिया है, ठीक है। इनका कार्यकाल जो है 31 अगस्त को समाप्त हो जाएगा। यहाँ पर जो अब इस पद पर हैं उपाध्यक्ष पद पर दिवाकर गुप्ता, इन्हीं का स्थान ये लेने वाले हैं। ये चीज़ भी आपको ध्यान रख लेनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे आज की क्विज देख लीजिएगा, इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। देखिए क्वेश्चन है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया है। जो भी करेक्ट आंसर है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। होप आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।